आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें हमारी वीडियो पहले आप तक पहुँचे घंटी जरूर दबाए हेलो वेलकम टॉर्णी फैसन आईए आज मैं आपको हॉल्टर ने ब्लॉज की कि दिखाने जा रहा हूं जो कि हमने पिछले भाग में आपको हॉल्टर ने कि कटिंग दिखाया था उसी ब्लॉज का आज में सिलाई दिखाऊंगा तो सबसे पहले हमें यह देख सकते हैं आप कि हम छोड़ दे रहें पहले हम फ्रेंट पर लेकि यह जितने भी डॉट्स के निसान है यह इसी पर हम डॉट्स डालेंगे तो दोनों पल्लों पर हमने निसान लगा दिया था कटिंग के समय ही देख सकते हैं आप तो अब हमें इसमें करना क्या है यह जो जहां जहां निसान है उस पर हलका हलका सा कट लगा देना है ताकि दोनों डॉट्स बराबर बराबर आजाए यह देख सकते हैं हमने साड़े निशान पर कट लगा दिया है अब हम इसको कितना दबाएंगे और कैसे दबाएंगे यह मैं आपको बताता हूं हम यह जो फ्रेंट वाला फ्रेंट पल्ले का फ्रेंट डौ जो है यह हम हाफ इंचिर्प दबाएंगे यह भी हाफ इंच साइड़ वाला दबाएंगे और यह एक इंच को noon निश घाता हो सबसे पहले हम फ्रेंट पले की कि फ्रेंट वाला डॉट लगाएंगे हाफ इंसे बबाएंगे बस है कि यह हम ने दबाया है कि यह हाफ इंस से कम दबेगा यह देख सकते हैं जो आर्मोल वाला डॉट से यह देखें, आर्मोल वाला हाफ इंस से कम दबाया, अब साइड वाला हाफ इंस दबेगा, यह देख सकते हैं, कि यहां से हमने हाफ इंस दबाया और सुई के नौक के बराबर उस तरह से मिलाना है हमें, जैसे यह देख सकते हैं, हमने मिला तिया है, सारे डॉट्स को इसी तर तो इसके लिए हमने यह देख सकते हैं, कटिंग में ही आपको बताया था, कि यह डॉट के लिए इतना कपरा एक्ष्ट्रा छोड़ा गया, उसके बाद यह मार्जन है, जो कि हमें टाइट लूज करने के लिए चाहिए होता है, तो इसको हम ना पेंगे पहले कि यह कितना है, देख सकते हैं, आप एक इंच है, तो एक इंच हम यहां भी दबाएंगे, आधा इंच पर हम यहां निशान लगा लेंगे इस तरह से, यह देख सकते हैं, और इसी तरह से हम सुई के नौक के बराबर इस तरह से मिला देंगे, सिलाई लगा के, यह ब्लॉज का डॉट सारा जो कि ब्लोज को बैटने में आसान करता है अगर हम इसमें पफ ने डालते तो यह फ्लेट हो जाता है इस तरह से छेस्ट पेखिच जाता है। तो यह ज़रूरी होता है ब्लोजों में कोई भी ब्लाज हो अगर यह डॉट में डालेंगे तो फ्रिंट सक्ट बनेगा। इसी परकार से हम दूसरे पल्ले में भी डॉट डालेंगे के यह देख सकते हैं हमने दूसरे पल्ले में भी डाल दिया है यह देखिये पफ इसमें भी बन गये है और यह देख सकते हैं दूसरे पल्ले में भी पहले पल्ले जो हमने सिलाई लगा था डॉट डाला था यह दूसरा पल्ला है यह देख सकते हैं दोनों में पॉफ बराबर है अब इसमें हमें एक में आई पट्टी और दूसरे में हुप पट्टी लगानी है तो पहले हम आई औ और हुट नहीं लगाएंगे, पहले हम बैक प्लेट डालेंगे और नीचे मोरना है उसे, क्योंकि हमें इसके गले का पूरा सेट करना होता है, तो इसलिए हम इसको अभी रख रहे हैं, बैक पला हम पहले बनाएंगे आप, यह देख सकते हैं, यह बैक पला है, इसमें हम बैक प्लेट डालेंगे और इसको हम नीचे से मोर देंगे, जितना हमने मार्जन रखा था, जैसे आपको हमने बताया था, कटिन में भी 3.5 इंच, पैक प्लेट डालेंगे लेंगे हम यहां से 3.5 इंच, और इस तरह से यह देख सकते हैं, ब्लॉज को, इस तरह से हम 5 इंच ले करेंगे, और इसको हम सीधा कर देंगे इस तरह से, दोनों साइड हमने कट लगा दिया देख सकते हैं, अब इसको उसी तरह से हम दबाएंगे, जैसे कि हमने एक इंच उसमें छोड़ा था, फ्रंट पले में, उसी तरह से हाफ-ाफ इंच इसमें भी दबेगा, यह देख सकते हैं, कि इसमें हमने दो क्लिट डाला है, बैक में 3 इंच की दूड़ी पर और 5 इंच लंबाई इस तरह से, तो अब हम इसको यहां से नाप लेंगे, ब्लॉज की लंबाई कल हमने आपको बताया था, 14 इंच है, फिर हम यहां से हाफ इंच मार्जन छोड़ते ह इस तरह से, तो हमें 14 इंच लेना होगा, यह देख सकते हैं, 14 इंच पर हमने निसान लगा है, क्योंकि हाफ इंच हम यहां दबाव के लिए रखेंगे, तो फिक्स 14 इंच आएगा, इस तरह से हम इंच ठेप रखके लाइन डाल सकते हैं, सीधा करने के लिए, और यह हम कट लगा देंगे यहां, और इसको अब हम मोर देंगे, तुर्पाई के लिए या अरगर सिलाई रखनी हो तो सिलाई के लिए, तो हम इसमें तुरपाई रखेंगे, इसको हम कच्छा कर रहे हैं, जो कि यह बाद में तुरपाई करने के बाद उदर जाएगा, हमने डबल कर दिया इसको यह सिंगल फॉल्ड में था अब इसको हम डबल कर देंगे फिर हम इसको डबल फॉल्ड करके 36 से इसका तो इसको चोथा हिस्सा में हम नापेंगे इस तरह से नो इंच पर हम निशान लगा देंगे और कमर 32 इंच है तो उसका चोथा हिस्सा हम आठ इंच रखेंगे तो आठ इंच पर भी यह निशान लगा देंगे और दोनों पल्लों पर नीच यह निशान लगाना है क्योंकि हम इसे मोर दिये हैं इसमें कट नहीं लगा सकते के और वोस्तुन इससे देख सकते हैं कि यह हमने क्योंब्स और muzah for प्रफ foremost पर यह सुझेख सकते हैं है कि ये हमने कवलर के लिए जैसे कहूं ठनेक यह सकते हैं इसी शेप में काड़ना और इसी के बराबर काटना हम ऊंद यह देख सकते है पट्टी के लिए हमने दूसरा कपड़ा लिए से म कपड़ा थह क्योंकि 90 cm कपड़ा था रख देंगे और इसके उपपर हम यह वाला कपड़ा रख लेंगे यह देख सकते हमने इसको रख दिया है अब हम यहां से इसका कटिंग करेंगे यह देख सकते हमने एक साइड काट दिया है और इसको हम बराबर से कटिंग कर लेंगे फिर इसको हम यहां से इस तरह से घुमा लेंगे ताकि काटने में आसानी हो कि आप निसान लगा के भी कहाट सकते हो यह कपड़ा ठोरा सा डख लग लेंगे हैं इस वज़े से मकपड़ा पर रख कर सकते हो छाइं इसके कटिंग करना अ हुद को यह कोटन कपड़ा भात तो हम निसानत लगा एक हच्ते कर सकते हैं गुमाने के बाद हम इसको उठा लेंगे आप यहां से यह डहलकने वाला कपड़ा है इसलिए हम इसको कच्छा कर लेते हैं पहले में तो इसको आम नाखुन से मोर सकते थे कच्छा यह देख सकते हाफ इंच इस तरह से दबा देना है फिर बाद में यह खुल जाएगा दो मोपठी को इसी परकार से हमें करना है यह देख सकते हैं हमने बाहर की साइड से मोड़ा है अंदर की साइड वैसे ही ओपन है आप ही इसको अंदर की साइड से सिलाई लगाएंगे जो कि आप देख सकते हैं यह हमने दोनों पल्ला लिया है ब्लॉज का इसको हम ओपन कर देंगे एक पल्ला रखेंगे एक पल्ला को हम यह सीधे साइड से रखेंगे और उसके उपर हम इसको इस तरह से बैठाएंगे देख सकते हैं कि धालगने वाला कपड़ा यह थोरा खिच गया होगा, बढ़ा चोटा हो सकता है, यह देख सकते हैं आप, हम सिलाई इस पे लगाएंगे, एक पैर की सिलाई लगाएंगे, जो कि एक पैर हम कहते हैं बूट के आधे हिस्से, तो इतना लगाना है मुझे इसके सिलाई इसके गले पे सिलाई इसी तरफ इसी परकार से हम दूसरे वाले पे भी लगाएंगे इसमें हमने सिलाई लगा दिया है एक पैर की अब इसमें हलका हलका सब कट लगा देंगे कट इसलिए लगाएंगे कि यह गले बैठ जाएगा रौंड में नहीं तो गले जब कटने लगाते हैं तो यह इस तरह से उठ जाता है तो यह उठेगा नहीं ध्यान रखिये दहीं किसलाइप अब हमें इस तरह से करके इसकी लफ़ की सिलाइप लगानी जो जो की किनारी पे बिलकूल इस तरह फोन नहीं चाहिए इस कपड़े पर आजा क्योंकि यह अंदर जाएगा इस तरह से तो मैं इसकी लफ़ किनारी पर शेलाओ लग tables तो यह देख सकते हैं, हमने दोनों पल्लों में उसी तरह से लगा दिया है जैसे हमने आपको बताया था, अब इसको हमें करना क्या है, इसको एक पल्ला को इस तरह से कच्चा कर देना अब ही फिलाल के लिए, यह देख सकते हैं, यह हमने कच्चा कर दिया है, एक डेर इंच पहले ही उतार दिया है, क्योंकि यहाँ जोड लगाना होगा, इसलिए इसी परकार से हम दूसरे वाले को भी सिलाई लगाएंगे, इस पर हमने कच्चा कर दिया है, एक डेर इंच पहले ही उतार दिया, क्योंकि यहाँ जोड लगाना होगा, इसलिए हम इसको कच्चा कर दिया, यह बाद में तुर्पई होने के बाद यह खुल जाएगा, तो अब हम इसका सॉल्डर जोडेंगे सबसे पहले, बैक पल्ला ल ग्लाउट को देख सकते हैं, अभी दोनों पल्ले को इस तरह सी रख देँगे, देख सकते हैं अब हमें करना क्या है, कल हमने आपको यह नहीं बताय था, कि इसकी solder कम कटा है और इसका ज्यादा कटा है क्योंकि यह जब हम इसको यहाँ बराबर करेंगे इस तरह से सिलाई लगाएंगे तो यह ज्यादा हो जाएगा तो इसे हमें काटना होता है कटिंग के समय यह नहीं कटता है हम इसकी सेंटर से मिलाएंगे इस वाले पॉइंट को यह देख सकते हैं यह जो कट पॉइंट है इस वाले पॉइंट को इस पॉइंट से मिलाएंगे और जितना एक्स्ट्रा होगा वह यहां से कट जाएगा वह अभी आप देख सकते हैं यह कटिंग के समय नहीं होता है यह अ यहां दबाओ के लिए दबाते हुए सिलाई लगाएंगे दूसरे पल्ले को भी हम इसी परकार से जोड़ेंगे हमने एक पल्ला को जोड़ा है और यह देख सकते हैं हाफ इंच की दूरी पर हमने सिलाई लगाया है अब इसको यह जो एक्स्ट्रा इतना अंदर आये तो इसको हम कट लगाएंगे इस तरह से यह देख सकते हमने कट लगा दिया है क्योंकि अब यह यहीं से इस तरह से घूम जाएगा सिलाई के लिए तो अब हम दूसरे पल्ले पर इसी तरह से हम सिलाई लगाएंगे अब हमें करना क्या है यह देख सकते बीच में सेंटर का निसान कलम लगाए था तो अब हमें यह यहां से इस तरह से जुड़ेगा और यह जितना एक्स्ट्रा होगा वो कट जाएगा मैं आपको कल भी बताया था कि एक्स्ट्रा होने के बाद यह कट जाता है तो अब यह जितना एक्स्ट्रा होगा वो कट जाएगा वो इस तरह से सिलाई होगा यह देखे अब हम यहां से सिलाई लेंगे और यहां लाके रोक लेंगे इसी परकार से हम दूसरे को भी सिलाई करेंगे यह देख सकते हैं कितना दूरी पर हमने छोड़ दिया है और दूसरे को भी इसी परकार से हमें सिलाई लगानी है तो इसको हम क्या करेंगे इस तरह से पलट देंगे बैक साइड को हम ऊपर ले लेंगे और फ्रंट को नीचे ले लेंगे इसलिए हम इसलिए लेते हैं कि इसको सिलने में आसान हो जाएगा अगर हम इधर से सिलते हैं तो थोड़ा पड़ेसानी होगी वैसे हम सिल किसी तरब से भी सकते हैं लेकिन आसानी इधर से है क्योंकि इध इधर से दिक्कत करेगा तो हम इसलिए हम को दोनों को ही जोड दिया है अब दोनों को हमें करना क्या है कि इस तरह से पकर लेना है जितना कि इसमें कोई जोल ना आए और ना ही कोई प्लीट्स बन सके जैसे कि कभी सिल्ले में दब जाता है तो इसी तरह से हमें काटना है इसको कि यह कपने नीचे वाला बैक साइट का वो दब ना सके तो यह देख सकते हैं यह हमने हाफ इंच पर कटिंग कर दिया है यह देख सकते हैं अब यह इतना सा ही बचा जितना कि इसको दबाने के लिए चाहिए हमें हाफ इंच और इसको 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 पर रखकर हाफ इंच इसको भी काट देंगे अब हम इस पर सिलाई लगाएंगे इस तरह से हाफ इंच का दबा के बराबर होना चाहिए अब हम यहाँ कच्चा जो हमने किया था तो यह खोलना पड़ेगा अब इसको हम बराबर से मिलाएंगे जोर से जोर ताकि फिर मोरने में वो कपड़े दिखेना तो देख सकते हमने जोर से जोर मिला दिया है अब इसको हम सिलाई लगाएंगे हाफ इंच दबाते हुए जितना कि वो कपड़े में प्लिट्स ना सके यह देख सकते हैं कपर में प्लिट कहीं से भी नहीं आया अब इसी पे हम यह जो सिलाई छोड़ा था हमने इसको हमें सिलना है तो हम फिर इसी तरह से साइट से हमसिल देंगे यह हमने साड़ा सिलाई लगा दिया अब हमें इसको यहां से इस तरह से नाखुनी मारना है अब यह चीद जो है इसको यह नीचे यहां से गले से तुरपाई होगी पूरे में कॉलर में भी हर जगा हम इसको कच्चा कर देंगे उसी तरह से जिस तरह से हमने किया था यह देख सकते हैं, यह हमने कच्छा कर दिया, इधर से फिनिसिंग नजर आ रहा है, और यह देख सकते हैं, कॉलर लुप अभी देने लग गया है, यह देख सकते हैं, पर जब यह हम तुर्पई कर देंगे, तो यह और आएगा, तो फिलाल के लिए मैं आपको सिलाई लगा के दिखा देता हूँ, यह बिना जोड का कॉलर हो गया, कि गले के साथ एटेज, जैसे कि यह देख सकते हैं, अगर अब ही हम इसको यहाँ से काट भी दे, तो यह बिलाच हम पहन सकते हैं, इतना अगर हम काट भी दे, केकिंच और ब्लॉज में होता है क्या है कॉलर वाली अगर होता है तो वह ब्लॉज में आप देखते होंगे कि जितना सॉल्डर होता है उतना ही रखा जाता है होल्टरनेक का मतलब है कि इसमें जितना ही कंदी कट जा या जितना कम हो जाए कोई दिक्कत नहीं है फिर भी हम इसको कम नहीं कर रहे हैं यह आपको दिखाने के लिए इस तरह से हमने रखा यह आप कभी भी कम भी कट जा तो यह ब्लॉज आप पहन सकते हैं यूज कर सकते हैं और कॉलर वाले में यूज नहीं कर सकते बिलोज पीछे खिचने लग जाता है इसी वज़ा से यह हॉल्टर ने कम सॉल्डर में भी पहन सकते हैं तो अब हम इसकी यह देख सकते हैं आर्मोल में पट्टी लगाएंगे और आर्मोल बनाएंगे फिर हम फिटिंग की सिलाई लग आई पट्टी हम कैसे लगाते हैं और कैसे बनाते हैं यह हमने आपको दिखा रखा है यह देख सकते हैं हुप पट्टी हमने बना दिया उल्टे साइड में दिखा रहा हूं मैं आपको पहले यह हुप पट्टी है अब मैं आपको सीधे साइड दिखाता हूं यह देखिए यह आई पट्टी है और यह हुक पट्टी है यह इस तरह से आ जाएंगे यह देख सकते हैं हुक लगके इस तरह से आ जाएंगे अब हम जो सॉल्डर बच्चा हुआ था साइट का कटिंग इसको हम काटेंगे अवराबर सहक दिया अब इसके उपट्टी लगाएंगे मोंने के लिए इसी प्रकार से दूसरी साइड की बी कटिंग होगि आर्मॉल की पट्टी के लिए हम औरयक काटेंगे कि जैसे कि हम गले में कभी-कभी और और गल की झाता है उसी तरह से हम और कटिंग रिएंगे को और इसको लगबाग सबाइंच डेरिंच की चौड़ाई रखेंगे दो पट्टी काटा है यह देख सकते हैं दोनों को हम दोनों आर्मोल में लगाएंगे यह जो आर्मोल है इसमें हम लगाएंगे सीधे की साइट से पट्टी को रखना है इस तरह से सीधे की ब्लॉज को सीधे की साइट से रखेंगे हम पट्टी को फिर यह अंदर की साइट मुड़ेगा हैं अब इसको अब हम फिर इसी तरह से सीधे के साइट से इस तरह से शिलाही लगा देंगे एकदम किनारी पर जिसे हम लख की शिलाई कहते हैं किनारी पर लग जाएगा फिर इसको तुर्पई हम मोरने के लिए छोड़ दीगें के इसी परकार से प्त्ती और सिलाईगे कि यह हमने सिलाई लगा दिया इसमें और इधर जो एक्स्ट्रा कपड़ा बचा है इसको हम काट देंगे, यह सिलाई के सटा के इक्स्ट्रा कपड़ा हमने हटा दिया है अब इसको हम तुर्पई के लिए छोड़ देंगे इस तरह यह मुड़ जाएगा यह मैं आपको सिलाई कच्चा लगा के दिखा देता हूं यह आप देख सकते हैं इसमें हमने सिलाई लगा दी यह उल्टे साइड है और यह सीधा साइड है देख सकते हैं तो इसी तरह इसी परकार से हम दूसरे साइड भी लगाएंगे और पट्टी इसी परकार से लगाएंगे जिस परकार से हमने इस साइड लगाया है पट्टी और सिलाई यह देख सकते हैं हमने दोनों साइट सिलाई लगा दिया है पट्टी लगा दिया है देख सकते हैं इस तरह से अब हम इसकी फिटिंग देंगे तो बैक में तो हमने से लगाने का निशान लगाई दिया है अब फ्रैंट में कया लगाते हैं यह मैं आपको बताता हूं यह देख सकते हैं यह फ्रैंट पल्ला है अ को अई वाला पल्ला है तो इसमें भी आए वाली करेंगे और करना है तो यह हम 9 इंच इस तरह से निसान लगादेंगे कमर 32 इस तो उसका भी छॉथाए इससा करना आपकी अध्यnost फॉर्स्ट वाले सिलाई से हमें लगानी है और जैसे कि होपर लगाया उसी तरह से यह इंच टेप यहां रखना है और यहां से आठ इंच नापना है क्योंकि कमर 32 इंच है तो उसका चौथा हिस्सा आठ ही होता है तो 8 इंच पहरे हम निशान या लगा देंगे यह देख सकते हैं हम निशान लगा दिया आई पंटे में यहाईजिए ही पीडि़ में आपके देखड़ा ले गाएंगे 2 큰 प्रोपर यहाँ से लेंगे शाल धे जहां से यह मुम रहा हैं तो यहां से लेंगे 9 इंच चोटा ही नो इंज, यहां भी हमने निसान लगा दिया, फिर 32 इंज का चौता हिस्सा हमें लेना यहां 8 इंज, जो की कमर 32 इंज है, अब हमें सारे निसान से निसान बैक और फ्रंट को मिलाना है, यह देख सकते हैं इसमें निशान है तो हम इस तरफ भी हलका से लगा लेंगे और यहां तो अल्रेडी लगा हुआ है तो हम निशान से निशान मिलाएंगे यह देख सकते हैं तो हम इस निशान पर यह रहा निशान से हम मिला दे रहे हैं कि यह देख सकते हैं नीचे वाले निसान से भी हमने नीचे वाले निसान को मिला दिया है फिर हम इसको इस तरह से मोड़ देंगे ताकि फिनिसिंग लगे देखने में यह आपके मन की बात जो आपसपह लगा सकते हो या नहीं भी गषक्ते हों को यह हमने फिनिसिंग के लिए लगा दिया कि इसी परकार से हम दूसरे साय भी छेला लगां अब इस इसको आप जानतें के इसका कमर नपक्ति व्यूंको छती कमर आपś पड़ियों है तो 32 इंच आप इसको नापने इस तरह से जैसे मैं आपको बताया था कि आई पट्टी के फर्स्ट सिलाई से इस तरह से नापने हमें तो यह 32 इंच आ गया है प्रोपर 22 इंच है यह 32 प्रोपर आ गया तो आप हमें करना क्या है इसको इस तरह से यह जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे मोर देना है तुरपई के लिए और यह चीज ध्यान में रखना है कि कई लोग देखते हैं कि यह front में यह जो margin होता है इस तरह से मोर देते है लेकिन worthless मे यह नहीं मुड़ता है यह back के side मूड़ता है इस तरह से यह देख सकते हैं, यह इस तरह से मोर देंगे, और अब हमें करना क्या है, यह देख सकते हैं, आई पट्टी है यह, और यह हुक पट्टी है, तो इस तरह से हमें मिलान करना है पहले गले से, और इस तरह से यहां का, नीचे का, तो नीचे हमें एक निसान लगा लेंगे, ताकि है अब इसको छोड़ देते हैं फिर उसी तरह से मोड़ा है जिस तरह से हमने इसको मोड़ा है कि यह आप देख सकते हैं आप तो यह हमारे होल्टर नेक्ट ब्लाउज की इसलाई कम्प्लीट हो चुकी है